फ्रेंड्स, बहुत स्वागत है आज के इस वीडियो में। और हम लोग यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में इंसर्ट मेनू के अंदर कुछ महत्वपूर्ण चीज़ों के बारे में आगे सीखने वाले हैं। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं, ये पार्ट फोर्थ होने वाला है और इसके पिछले तीन वीडियो में हमने माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में काफ़ी सारे चीज़ों को सीखा है। तो चलिए आज हम माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के आगे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में इंसर्ट मेनू में कुछ और चीज़ें के बारे में जानते हैं। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, हमने माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में ये इंसर्ट मेनू के अंदर हमने table, picture, shapes, clip art ये सब मैंने सीखा था। और अब मैं आपको बताने वाला हूँ Smart art के बारे में। आज मैं Smart art के बारे में चलूँगा और उसके अलावा और भी कई सारे इम्पोर्टेंट फीचर्स हैं, उनको मैं इस वीडियो में कवर करने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करता हूँ। सबसे पहले आप यहाँ देख सकते हैं इंसर्ट मेनू में ये Smart art है। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो देखिए Smart art यहाँ पे आपको दिखाई दे जाएगा। यहाँ पे आप all, list, process, cycle, hierarchy, relationship, matrix, pyramid, ये इस तरह के आप Smart art देखते हैं। इनका यूज कैसे किया जाता है, जैसे कि मान लीजिए कोई आपको प्रोजेक्ट बनाना है, यहाँ पे आप साइकिल को अगर क्लिक करेंगे तो देखिए साइकिल से रिलेटेड बहुत सारे शेप्स या Smart art आपको दिखाई देंगे। आप किन्हीं एक Smart art को क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप ओके करेंगे। जैसे ही ओके करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे Smart art आपका इंसर्ट हो चुका है। अब आप इसमें यहाँ देखिए टेक्स्ट लिखने को कहता है, ओके, तो आप यहाँ पे टेक्स्ट को लिख सकते हैं। जैसे कि आपको यहाँ दिखाना है वाटर साइकिल के बारे में, ओके, जल चक्र के बारे में। साइंस में आपने पढ़ा होगा एट या नाइन क्लास में कि जल चक्र होता है। सबसे पहले वाटर हीट होके वो ऊपर जाता है, बादल बनता है, ओके, उसके बाद <clears throat> बादल जो है वो ठंडा होता है और ठंडा होने के बाद बारिश होती है। तो इस तरह से ये साइकिल हम लोग जो है वो दिखा सकते हैं इस Smart art के कारण, ओके। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे यहाँ हम लोग लिख लेंगे। देखिए आप यहाँ भी लिख सकते हैं क्लिक करके और इस प्लेस पर भी आप लिख सकते हैं, ओके। चलिए मैं यहाँ से लिख के दिखाता हूँ। सबसे पहले जो आपका वाटर होगा, ओके, मैं यहाँ देखिए लिखता हूँ वाटर है वह क्या होगा, ये जो सबसे पहले यहाँ पे वाटर है। अब मैं दिखाना चाहता हूँ कि ये वाटर जो है वो हीट हो गया, ओके, गर्म हो गया है, ये हीट हो गया और उसके बाद ये क्लाउड बन गया, ओके।
ये क्लाउड हो गया। क्लाउड होने के बाद ये क्या होगा, यहाँ से सबसे पहले वाटर जो था वो हीट हुआ और हीट होने के बाद क्लाउड बना और क्लाउड होने के बाद ये क्या हो गया, कोल्ड हो गया, मतलब ठंडा हो गया। और ठंडा होने के बाद वो क्या हुआ, फिर से वो बारिश में कन्वर्ट हो गया, मतलब वो बारिश होना फिर शुरू हो गया। देखिए तो यहाँ पे मैंने एक क्या बना दिया, एक वाटर साइकिल बनाया, जल चक्र बनाया। जैसे वाटर है तो वाटर क्या हो गया, हीट हुआ, हीट होने के बाद वो क्लाउड में चला गया, बादल बन गया और बादल होने के बाद वो क्या हुआ, ठंडा हुआ और ठंडा होने के बाद फिर से बारिश हुई। ओके, तो इस तरह का एक छोटा सा प्रोजेक्ट आप आसानी से बना सकते हैं काफ़ी कम मेहनत में। तो फ्रेंड्स इसके अलावा ये आप बनाने के बाद आप यहाँ से देखिए फॉर्मेट मेनू में ओके बहुत तरह का फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे इसको, इस लाइन को सेलेक्ट कर रहा हूँ। अब आप देखिए यहाँ से फील कलर का ऑप्शन है, तो जैसे ही फील में जाइएगा तो अलग-अलग ये देखिए इस तरह का फील कर सकते हैं। ओके, उसी तरह से आप सिंगल एक ये बॉक्स को जो सर्कल है उसको आप सेलेक्ट करिएगा और वहाँ से कोई भी कलर को आप फिल कर सकते हैं। देखिए इस तरह से फिल कर सकते हैं। चलिए मैं दूसरे बॉक्स को लेता हूँ, तो यहाँ से भी आप अलग कलर को फिल कर सकते हैं, चाहे सेम कलर भी रहने दे सकते हैं, ये आपकी मर्जी है। तो इस तरह से आप <clears throat> शेप ये Smart art के मदद से प्रोजेक्ट को बना सकते हैं। अ, मैं बात करूँ कुछ और फॉर्मेटिंग की, तो टेक्स्ट फॉर्मेट है यहाँ पे, आप टेक्स्ट को भी फॉर्मेट कर सकते हैं। यहाँ से आप देखिए इसको सेलेक्ट करेंगे टेक्स्ट को और यहाँ से आप टेक्स्ट का कलर भी डिफाइन कर सकते हैं। तो टेक्स्ट का कलर आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। तो मैं एक जस्ट बता रहा हूँ कि कैसे करना है, काम कैसे करना है। ओके, तो ये आप कर सकते हैं। तो आप इसको एकदम मैं बेसिक से आपको बता रहा हूँ, आप इसको अपने कंप्यूटर पे ज़रूर प्रैक्टिस करिएगा, बहुत अच्छे से आप सीख सकते हैं। उसी तरह से डिज़ाइन में मैं बात करूँ, देखिए फॉर्मेट और डिज़ाइन, जब आप ये इस टॉपिक को लेंगे, Smart art को लीजिएगा, तो Smart art बनने के साथ ही आपको डिज़ाइन और फॉर्मेट ये आपको नज़र आएगा फ्रेंड्स। तो यहाँ पे मैं डिज़ाइन में बात करूँ तो आप देखिए ये जो लिया हुआ है ना, ये जो ऑप्शन लिया हुआ है, इसमें आप बदलाव कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे आपको ऑप्शन दिया गया है, यहाँ से आप किसी भी देखिए ऑप्शन को यहाँ यूज़ कर सकते हैं। इस तरह से आप डिफरेंट चीज़ों को यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा आप यहाँ देखिए कलर का भी ऑप्शन है, तो यहाँ से आप अलग-अलग कलर्स को देखिए इस तरह का ओके, इस तरह का फॉर्मेट को ले सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं अपने हिसाब से। साथ ही यहाँ पे कई सारे डिज़ाइन दिए गए हैं, आप इन डिज़ाइंस को भी यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो ये कुल मिला के काफ़ी इम्पॉर्टेंट और काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है ये, जिसको आप अपने नज़र से देख लेंगे फ्रेंड्स। चलिए मैं <clears throat> दूसरे चीज़ों के बारे में बात करूँ। जैसा कि आप यहाँ से देखिए, Smart art के अंदर ही आप यहाँ से हेरारकी को भी ले सकते हैं। देखिए हेरारकी का भी ऑप्शन होता है। हेरारकी मतलब क्या, पीढ़ी कह सकते हैं। ओके, जैसे कि पीढ़ी आ, आ, ये आ, कास्ट वगैरह जब आप बनाएंगे तो उसमें इस तरह का ऑप्शंस यूज़ किया जाता है पीढ़ी को दिखाने के लिए, जनरेशन्स को दिखाने के लिए। तो हम लोग इस वाले को लेंगे, क्लिक करते हैं और यहाँ से ओके करेंगे। देखिए ये आ गया। इस तरह से आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे मैं लिखता हूँ, जैसे कि मान लीजिए मोहन, कोई मोहन नाम का आदमी है, मोहन, ओके, मोहन नाम का आदमी है, उसका मान लीजिए कि दो बेटा है, तो यहाँ से आप देखिए एक बेटा तो यहाँ दिख जाएगा कुछ, और दूसरा इसके राइट में दिखाना होगा। तो इसके राइट में दिखाने के लिए हम लोग यहाँ से राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से आप ऐड शेप में जाकर यहाँ से देखिए आफ्टर, बिफोर, एबव, बिलो है ना, तो ये आप कर सकते हैं। तो यहाँ से आप आफ्टर कर दीजिएगा तो इसके ये दूसरा आ जाएगा। तो यहाँ कोई लिखना है तो यहाँ लिख सकते हैं। उसके नीचे देखिए आपका जैसे इस इसको हम हटा देते हैं, इसकी ज़रूरत नहीं है। ओके, ये इस तरह से मैं डिलीट कर दिया। अब मैं चाहता हूँ कि ये जो है इसका भी दो बेटा है या एक बेटा है, तो इसके नीचे शेप्स दिखाना है, तो यहाँ से आप राइट क्लिक करेंगे और ऐड शेप में चले जाएंगे और यहाँ भी इसके नीचे आप बिलो कर देंगे तो यहाँ इसके नीचे आ जाएगा। उस तरह से यहाँ पे आप पीढ़ी वाला भी फॉर्मेट आप रेडी कर सकते हैं। ओके, और इसके काफ़ी सारे यूजेस हैं, आप यूज कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ ये समझ में आया होगा Smart art क्या होता है। आप ज़रूर यूज़ करके देखिएगा, समझ में आएगा। नहीं समझ में आए तो थोड़ा कमेंट कर लीजिएगा, मैं बता दूंगा। ओके, नेक्स्ट मैं चलता हूँ चार्ट के ऊपर। चार्ट क्या होता है, आ, जैसे कि मैं यहाँ टेबल में कुछ डेटा को ले लेता हूँ। जैसे इस तरह से मैं कुछ डेटा को ले लिया। जैसे यहाँ मैं लिखता हूँ नेम, नेम और उनका एज, कुछ बच्चों का नाम है और उनका एज मैं यहाँ लिख रहा हूँ। जैसे कि नेम है मान लीजिए राम, ओके, और श्याम, श्याम, रमेश, गीता। कुछ स्टूडेंट्स का मैं यहाँ पे नेम टाइप कर रहा हूँ, सॉरी। जैसे कि राम की उम्र है पंद्रह साल, दस साल, तेईस साल, सोलह साल, इस तरह का ये मैंने बना लिया। अब मैं इसको यहाँ पे ऑटोफिट कंटेंट कर देता हूँ। देखिए तो फ्रेंड्स, मैं चाहता हूँ कि ये जो डाटा है इसका मुझे चार्ट चाहिए एम एस वर्ड के अंदर। तो उसके लिए मुझे थोड़ा सा यहाँ पे एक्सेल को यूज़ करना होता है। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे, यहाँ देखिए प्रॉब्लम क्या है कि यहाँ पे देखिए जैसे ही आप ये टेबल को सेलेक्ट करेंगे और आपको क्या करना है कि इंसर्ट में जाके ये जो चार्ट है इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप जो भी चार्ट चाहते हैं, जैसे कि column chart, line chart, pie chart, बहुत सारे चार्ट है डिफरेंट टाइप के। तो आप यहाँ से कॉलम चार्ट को फ़िलहाल मैं लेता हूँ और यहाँ से सिंपल वाले को सेलेक्ट करता हूँ। देखिए जैसे ही मैं क्लिक करूँगा, ओके करता हूँ, ये देखिए यहाँ पे एक्सेल प्रोग्राम जो है वो ऑटोमेटिक ओपन हो चुका है। देखिए एक्सेल प्रोग्राम इसलिए क्योंकि Microsoft Word में डायरेक्ट आप चार्ट को क्रिएट नहीं कर पाएंगे, ख़ासतौर से माइक्रोसॉफ्ट 2007 में। तो इसलिए ये प्रॉब्लम ना हो तो मैं क्या करूँगा, सॉरी वो बंद हो चुका है, मैं फिर से इसको ओपन करता हूँ। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ एज, सॉरी नेम और एज, राम, इसका एज कुछ भी आप दे दीजिए, श्याम और यहाँ गीता। देखिए चलिए मैं इसको इस तरह से एडजस्ट कर दिया। तो फ्रेंड्स आपने देखा था कि प्रॉब्लम हुआ था कि एक्सेल खुल गया था। ओके, तो एक्सेल का ही यूज़ हम लोग करेंगे, लेकिन देखिए सिंपल जैसे मैं बताते जा रहा हूँ वैसे ही आपको यूज़ करना है। तो आप इसको यहाँ से इस तरह से सेलेक्ट करेंगे और सबसे पहली बात इसको आप कॉपी कर लेंगे। ओके, कॉपी करने के बाद आप यहाँ से एक्सेल को ओपन करेंगे। मैं ओपन कर रहा हूँ माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल को।
और यहाँ पे उसको पेस्ट कर देंगे। ओके फ्रेंड्स, ये पेस्ट करने के बाद देखिए आपका डाटा यहाँ दिख रहा है। अब आप इस जगह पे जाएं या कहीं एक सेल पे आप क्लिक करें, आ, लेकिन डेटा को आप सेलेक्ट रखिएगा। ओके, ये डेटा को सेलेक्ट रखें और आप, आप यहाँ से इंसर्ट में जाके कॉलम में ये सिंपल वाला कॉलम को क्लिक कर लीजिए। आपका देखिए यहाँ पे चार्ट बन चुका है। लेकिन ये तो एक्सेल में बना है, आपको Microsoft Word के अंदर चाहिए तो आप इस चार्ट को ऐसा सेलेक्ट करेंगे और कॉपी करके यहाँ से क्लोज करेंगे और यहाँ पे जाके इसको पेस्ट कर देंगे। देखिए तो इस तरीके से हम लोग Microsoft Word में डेटा के साथ उसका चार्ट को दिखा सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो अब आप इसका फॉर्मेटिंग भी कर सकते हैं, लेआउट भी चेंज कर सकते हैं, डिज़ाइन कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ देखिए डिज़ाइन के अंदर चार्ट स्टाइल है, यहाँ आप कोई भी चार्ट को अपने हिसाब से इसको डिज़ाइन कर सकते हैं। ओके, यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस हैं, आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है कि समझ में आया होगा चार्ट कैसे बनाना है। नेक्स्ट मैं आगे बताता हूँ आपको जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो मैं चल रहा हूँ। ऐसे नेक्स्ट बताता हूँ हेडर footer. Header footer क्या होता है वो मैं आपको दिखाता हूँ। फ्रेंड्स, Header footer मतलब कि आप पेज के हेडर में और पेज के बॉटम में, ओके, हेडर, हेडर या हेडर मीन्स क्या होता है, पेज का ऊपरी भाग, और footer मीन्स पेज का निचला भाग। अगर आपको पेज के ऊपरी भाग में या पेज के निचले भाग में कुछ इन पेज नंबर इंसर्ट करना है या फिर ऑथर नेम इंसर्ट करना है, ओके, या फिर क्रिएटर नेम इंसर्ट करना है, तो उसके लिए हम लोग हेडर footer का यूज़ करते हैं। मेनली यहाँ पे देखा जाए तो पेज नंबर आप सेटिंग करना चाहें तो उसके लिए हेडर footer का यूज किया जाता है। जैसे आपके पास मान लीजिए कोई 50 पेज का कोई डॉक्यूमेंट है और आप उसमें पेज नंबर देना चाहते हैं, जैसे पेज नंबर 1 2 3 4 इस तरह से देना चाहते हैं हर एक पेज नंबर में, तो आप हर एक पेज में तो आप इसका यूज करेंगे, हेडर footer का यूज करेंगे। ओके, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि कैसे यूज करना है। तो सबसे पहले आप यहाँ देख सकते हैं कि आपके पास अभी पेज नंबर 1 है, ओके, एक ही पेज खुला हुआ है और अभी आप यहाँ पे देखिए सेटिंग करके मैं दिखाता हूँ। सबसे पहले आपको इंसर्ट में जाना है और इंसर्ट में जाने के बाद डिसाइड कर लीजिए कि पेज नंबर आपको कहाँ चाहिए, हेडर सेक्शन में चाहिए या footer सेक्शन में। यानी आप यहाँ पे ये जो देख रहे हैं ऊपर का पार्ट, ये आपका है हेडर और नीचे का ये जो पार्ट है इसको कहेंगे footer. ओके, तो मैं हेडर वाले सेक्शन में पेज नंबर को इंसर्ट करके दिखाने वाला हूँ। तो चलिए, तो अभी मैं यहाँ हेडर को सेलेक्ट करूँगा। जैसे ही हेडर को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से आप नीचे आएंगे एडिट हेडर में। ओके, एडिट हेडर में जैसे ही आएंगे आप यहाँ देख सकते हैं हेडर और footer को आपको शो होने लगा है। तो यहाँ पे मुझे चूँकि हेडर में मैंने यहाँ पे सेलेक्ट किया था इसलिए ये हेडर में ऑटोमेटिक देखिए कर्सर यहाँ पे ब्लिंक कर रहा है। footer में रहता तो footer में ब्लिंक करता। ओके, तो अभी मैं थोड़ा इसको बड़ा करता हूँ और ये आप देख सकते हैं हेडर वाला सेक्शन एक्टिव हो गया है।
अब देखिए यहाँ से डिज़ाइन ऑटोमेटिक खुल चुका है। आप यहाँ पे पेज नंबर पर जाएंगे और पेज नंबर में यहाँ पे टॉप ऑफ पेज जाएंगे, ओके। और यहाँ पे आप देख सकते हैं plane number one, plane number two, plane number three. अगर आप प्लेन नंबर वन को सेलेक्ट करेंगे तो पेज नंबर हेडर के लेफ्ट साइड में इंसर्ट होगा। अगर आप पेज नंबर टू को सेलेक्ट करेंगे तो हेडर में सेंटर में जो है वो पेज नंबर इंसर्ट होगा। पेज नंबर प्लेन नंबर थ्री को अगर आप सेलेक्ट करेंगे तो पेज नंबर जो है वो हेडर के राइट में इंसर्ट होगा फ्रेंड्स। तो चलिए मुझे सेंटर में चाहिए तो प्लेन नंबर टू को मैं क्लिक करूँगा। यहाँ पे जैसे ही क्लिक करिएगा तो आप देख सकते हैं पेज नंबर वन यहाँ पे आ चुका है। ओके, अब आप चाहो तो इसी समय ही आप footer में भी सेटिंग कर सकते हैं। मैं चाहता हूँ footer में कुछ टेक्स्ट लिखा जाए, जैसे कि मैं यहाँ लिखता हूँ written by written by Jeet computer classes. मैं ये क्लास भी चलाता हूँ तो उसी का नाम मैंने लिखा हुआ है, आप नीचे देख सकते हैं written by Jeet computer classes. Okay, और यहाँ से मैं इसको क्लोज़ कर दूँगा। तो भी देखिए पेज नंबर वन में ये मैंने ऊपर में देखिए यहाँ पे पेज नंबर मैंने सेट किया और नीचे मैं यहाँ पे इस तरह से कमेंट लिख दिया। तो अब मैं क्या कर सकता हूँ, अब मैं जितने भी पेजेस को नया लाऊंगा, नया पेज लाऊंगा तो यहाँ पे आपको जो है वो उस पेज में पेज नंबर वो दिखाई देने वाला है। तो मैं इंसर्ट करता हूँ, एक शॉर्टकट की आप यूज़ करेंगे, जैसा कि मैं पहले ही बताया हूँ पेज को लाने के लिए यहाँ से ब्रेक पेज ब्रेक तो कर ही सकते हैं, साथ ही आप कंट्रोल के साथ इंटर प्रेस करेंगे तो पेज नंबर टू थ्री ऐसा नेक्स्ट आते जाएगा। तो कंट्रोल इंटर मैं करता हूँ, ये आप देख सकते हैं मैंने कई बार यहाँ पे प्रेस किया है। अब आप देख सकते हैं ये मेरे पास अभी यहाँ देखिए आप आ, टोटल जो है वो <clears throat> pages यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, इतने सारे पेजेस हैं। तो आप देख सकते हैं हर एक में आप यहाँ देखिए पेज नंबर ये आपको सिक्स नज़र आ रहा है और यहाँ पे आप जो आप लिखे थे वो यहाँ दिख रहा है। यहाँ पे देखिए पेज नंबर फाइव है, पेज नंबर फोर है, पेज नंबर थ्री है, पेज नंबर टू है, पेज नंबर वन है। तो हर एक पेज में मेरा पेज नंबर जो है वो दिखाई देने लगा है। तो इस तरह से हम लोग हेडर footer का यूज करते हुए हर एक पेज में पेज नंबर को इंसर्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स उम्मीद है ये समझ में आया होगा, आप प्रैक्टिस करके देखेंगे। नेक्स्ट मैं आगे टॉपिक बढ़ाता हूँ। जैसा कि मुझे Text box के बारे में अब मैं चलता हूँ, यहाँ भी ये भी बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
Text box means क्या है कि जैसे ही आप इसको सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से आप ड्रॉ Text box में क्लिक करेंगे, जैसे ही क्लिक करेंगे आप यहाँ से देखिए एक Text box खींच सकते हैं और इसके अंदर आप किसी भी टेक्स्ट को आप लिख सकते हैं। तो जै मैं यहाँ पे लिखता हूँ रमेश, रमेश। तो रमेश लिखने के बाद आप इसको होम टैब से फॉर्म या जो है वो फॉन्ट का साइज बढ़ा सकते हैं, आप इसको सेंटर में रख सकते हैं, इसे बोल्ड कर सकते हैं, इसे कलरफुल करना है तो ये सब कर सकते हैं। मीन्स सारे चीज़ों को आप यहाँ पे यूज़ कर सकेंगे Text box के अंदर। अब Text box को आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे और भी यहाँ से फॉर्मेट एक ऑप्शन खुलता है इसमें। अब यहाँ से आप इसको देखिए इस तरह से स्मार्ट लगा सकते हैं। इसमें आप आ, इसको ये आउटलाइन जो है वो चौड़ा कर सकते हैं, मोटा कर सकते हैं, आउटलाइन को कलर कर सकते हैं वगैरह वगैरह। तो बहुत सारे वर्क है यहाँ पे आप Text box का यूज़ करके कर सकते हैं। मैं एक बार और से फिर से बता देता हूँ। जैसे कि Text box में जाना है और आप ड्रॉ Text box में जाएंगे। अब आप फिर से इसको ड्रैग करेंगे और इसके अंदर जो भी कुछ लिखना है आप लिख सकते हैं। रहा फॉर्मेट की बात, तो फॉर्मेट में जाकर आप इसके कलर को, इसके आउटलाइन के कलर को या आउटलाइन को मोटा कर सकते हैं। उसके अलावा आप यहाँ आता है तो शेडिंग वगैरह, it means shape में आपने जो भी कुछ सीखा था वो सारे चीज़ों को आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो आप इसको यूज करके देखिएगा। नेक्स्ट मैं आपको बताने वाला हूँ Word art के बारे में। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे Word art में मैं जाता हूँ और Word art क्या होते हैं, ये स्टाइलिश वर्ड होते हैं। ओके, स्टाइल में लिखे हुए होते हैं जिनका यूज़ हम लोग अपने Microsoft Word में प्रोजेक्ट बनाने के लिए कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं स्टाइल वन ये मैं लेता हूँ, ये है स्टाइल टू, ये style three, style four, style five. तो जो भी स्टाइल को आप लेना चाहते हैं अपने अकॉर्डिंग यहाँ यूज़ कर सकते हैं। जैसा कि मैं यहाँ पे पहला वाला स्टाइल को ही लेता हूँ, क्लिक करता हूँ और यहाँ पे मैं लिखता हूँ my computer ji, my computer ji. Okay, तो यहाँ से फिर ओके करना है और ओके करने के बाद आप देख सकते हैं इस तरह का एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पे देखिए एक प्रॉब्लम क्या है कि ये कहीं भी अभी मूव नहीं कर सकता है। ये जैसा कि पिक्चर में होता था, पिक्चर जैसे इंसर्ट करते थे वो मूव नहीं करता था। तो उसके लिए क्या करना था, फॉर्मेट में जाके आप पोजीशन, ये सॉरी टेक्स्ट, टेक्स्ट रैपिंग में चले जाएंगे और यहाँ पे आप किसी भी ऑप्शन को क्लिक कर दें। जैसा कि मैं यहाँ पे बिहाइंड टेक्स्ट ले रहा हूँ। अब आप देखिए यहाँ इसका सिलेक्शन चेंज हो गया, ये कहीं भी आप मूव कर सकता है। तो ये होने के बाद देखिए मैं इसको बड़ा कर दिया और बड़ा करने के बाद अब आप इसको क्या कर सकते हैं, यहाँ से फील शेप है तो फील शेप का यूज़ कर सकते हैं। देखिए उसके अलावा यहाँ पे आप इसका आउटलाइन को बढ़ा सकते हैं। ये देखिए आउटलाइन को बढ़ाने के बाद आउटलाइन का यहाँ से कलर भी आप अलग-अलग कलर को यूज़ कर सकते हैं। तो ये काफ़ी मज़ेदार चीज़ें हैं जिसको आप यूज़ करेंगे। उसके अलावा आप यहाँ से चेंज शेप का ऑप्शन देख रहे हैं, आप यहाँ चेंज शेप में देखिए इस तरह से आप शेप को बदल सकते हैं। ये देखिए इस तरह से आप लिख सकते हैं माई COMPUTER G. उसके अलावा आप यहाँ से बहुत सारे ऑप्शंस हैं जो अपने हिसाब से आप उसको यूज़ करेंगे फ्रेंड्स। ये देखिए ये इस तरीके से आप चीज़ों को यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा अगर यदि चाहिए आपको फॉर्मेट चेंज करना है तो आप फॉर्मेट यहाँ से भी चेंज कर सकते हैं। ओके, Word art स्टाइल में जाकर आप यहाँ से इस तरह से लिख सकते हैं फ्रेंड्स, ऐसा। ये देखिए ये बहुत बेसिक चीज़ मैं बता रहा हूँ, कोई एडवांस नहीं है। वैसे बच्चे जो कंप्यूटर सीखना चाहते हैं, Microsoft Word को अच्छे से जानना चाहते हैं, तो वो इसको देखकर बढ़िया से सीख सकते हैं फ्रेंड्स। उन्हें कहीं भी कोई बुक में जाने की ज़रूरत नहीं है, किसी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है कहीं, आप यहीं से वीडियो को देखें और इसको सीख सकते हैं। तो इस तरीके से हम लोग वर्क कर सकते हैं Word art के ऊपर। ओके, और भी कई सारे ऑप्शंस हैं, इनको हम लोग अभी चलेंगे। जैसे कि मैं यहाँ पे इसको कलर करता हूँ। ओके, और कलर करने के बाद यहाँ से मैं आपको दिखाता हूँ एडिट, एडिट टेक्स्ट। अगर आपको इसमें किसी तरह की, अ, बदलाव करनी है, किसी तरह के चेंजेस करने हैं तो कर सकते हैं। जैसे माई COMPUTER G लिखा हुआ है तो आप एडिट टेक्स्ट में जाएंगे तो यहाँ आपके और भी कुछ लिखना है, जैसे कि my computer G by by Jeet sir. Okay, तो इस तरह से आप यहाँ पे, आ, ओके करेंगे और इंसर्ट करेंगे तो इस तरह से ये ऐड हो जाएगा, टेक्स्ट को ऐड कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, उसी तरह से स्पेसेस, स्पेसिंग का क्या काम है, ये देखिए नॉर्मल किया हुआ है। अभी यहाँ से वेरी टाइट करेंगे तो क्या होगा कि यहाँ से देखिए सब लेटर एक दूसरे से सट जाता है। इसी तरह से टाइट पे आप क्लिक करेंगे तो थोड़ा सा अलग होगा, नॉर्मल क्लिक कीजिएगा तो ये नॉर्मल हो जाएगा। उसके अलावा आप यहाँ से लूज़ पे क्लिक करेंगे तो ये लूज़ हो जाएगा, और वेरी लूज़ है तो और भी ये वेरी लूज़ हो जाएगा। तो ये छोटी सेटिंग है लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप इसको यूज़ करेंगे। उसके अलावा आप इवन हाइट का भी यहाँ यूज़ कर सकते हैं। इवन हाइट क्या होते हैं आपको मैं बताता हूँ। जैसे कि आपने कोई यहाँ पे Word art लिया है, जैसे मैं लिखता हूँ computer, C O sorry C C O M P U T E R computer मैंने लिखा है और मैं यहाँ से ओके करता हूँ। जैसे ही ओके करता हूँ आप देख सकते हैं कि उसके बाद फिर आप ये कीजिएगा। ऐसे कंप्यूटर लिखने के बाद प्रॉब्लम क्या है कि देखिए सी ओ एम यानी सी कैपिटल है, बाकी सब स्मॉल हो गया है। तो मैं चाहता हूँ कि हर एक जो लेटर है वो एक बराबर हो जाए हाइट के अनुसार। तो यहाँ पे आप इवन हाइट में जाएंगे और ये आपका देखिए काम हो रहा है। देखिए ओके, सारा का हाइट, सभी लेटर का हाइट एकदम सेम हो चुका है। तो ये काम हम लोग इवन हाइट से कर सकते हैं। उसी तरह से आपको वर्टिकल में लिखना है तो आप वर्टिकल में क्लिक करेंगे, ये वर्टिकल टेक्स्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। ओके, तो ये काफ़ी चीज़ें हैं, इंपॉर्टेंट हैं, इनको आप ज़रूर देखिएगा। उसके अलावा अगर मैं यहाँ से कलरफुल कर दूँ, इसको कलर कर दूँ, तो उसके अलावा आप यहाँ पे देखिए शेडिंग का भी यूज़ कर सकते हैं। शेडिंग का यूज़ कर सकते हैं, देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, आप इनको यूज़ करेंगे। ये शेडिंग हो गया, तो शेडिंग का आप चेंज भी कर सकते हैं। शेडिंग कलर, देखिए शेडिंग कलर में नीचे आप जाएंगे, ओके, यहाँ पे आपको कलर चेंज करना है तो यहाँ देखिए पीछे से ये आप कलर भी चेंज कर सकते हैं। तो और ये देखिए आपका ये बटन है, ये शेडिंग को आप राइट की ओर, यहाँ से लेफ़्ट की ओर, ये टॉप की ओर, ये बॉटम की ओर आप शेडिंग को ले जा सकते हैं। यहाँ से बीच वाला में क्या करेंगे, ऑन ऑफ बटन है, ये शेडिंग को ऑन और ऑफ कर सकते हैं। उसके अलावा ये थ्री डी एनिमेशन यानी थ्री डी पार्ट में भी आप इसको दिखा सकते हैं। देखिए यहाँ से आप इसका बैकग्राउंड कलर चेंज कर दीजिए नीचे में जाके, यहाँ से देखिए, ये देखिए। तो इस तरह से हम लोग कंप्यूटर को इस तरह से मतलब दिखा सकते हैं, काफ़ी अच्छे तरीके से इसको यूज़ करेंगे। देखिए तो ये आप ज़रूर यूज़ करके देखिएगा। ओके, यहाँ भी आपको बटन दिया गया है, आप इनको इस तरह से रोटेट कर सकते हैं, इस तरह से आप दिखा सकते हैं। ओके, तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ें थे, आप इनको यूज़ करके देखिएगा। ओके, नेक्स्ट मैं आपको बताने वाला हूँ। <clears throat> चलिए नेक्स्ट मैं आपको बताता हूँ Drop cap के बारे में। तो मैं एक पैराग्राफ लिखता हूँ। ये देखिए मैंने एक पैराग्राफ लिखा है और इस पैराग्राफ में हम लोग यहाँ से इसको ऐसा सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे आप Drop cap में चले जाएंगे और यहाँ देखिए नन किया हुआ है। अभी आप यहाँ ड्रॉप्ड ऑप्शन में जाएंगे तो आपको यहाँ दिखाई देगा कि इस तरह का ऑप्शन आपको, देखिए ये आप मैगज़ीन वगैरह में देख सकते हैं, इस तरह से आप यूज कर सकेंगे इसको। ओके, तो आप ये इस पैराग्राफ में भी आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ से जाके Drop cap में जाइएगा और यहाँ से ड्रॉप में देखिए। ओके, आप अगर इन मार्जिन कीजिएगा तो जितने भी ये जो लेटर बड़ा होगा वो आपका मार्जिन एरिया में ही बड़ा होगा। चलिए मैं यहाँ से आपको रूलर में ये हाँ रूलर में जाता हूँ और आप देख सकते हैं यहाँ से मार्जिन एरिया में ये दिख रहा है। उसी तरह से आप यहाँ पे और भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ से चले जाइए इंसर्ट में और ड्रॉप में आप ये देखिए इस तरह से आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये यूज़ होने के बाद एक सेटिंग और क्या कर सकते हैं कि मैं चाहता हूँ कि ये जो वाई है देखिए अभी तीन लाइन को कवर किया हुआ है, मैं इसके कवरिंग लाइंस को कम या ज़्यादा भी कर सकता हूँ। जैसे कि आप यहाँ से Drop cap ऑप्शन में जाएंगे और ये Drop cap ऑप्शन में आप यहाँ देख सकते हैं, सॉरी इसको सेलेक्ट रहना चाहिए था यहाँ पे इस तरह से, ये ऐसा। अब आप देखिए लाइंस टू ड्रॉप, यहाँ पे आप थ्री कर लिखा हुआ है, थ्री लिखा हुआ है, तो आप यहाँ से बढ़ा सकते हैं फोर फाइव सिक्स जितना लाइन में आपको कवर करना है। जैसे मैं चाहता हूँ दो ही लाइन में ये कवर हो, ओके, तो यहाँ से ओके करेंगे। देखिए केवल दो लाइन को ये कवर कर रहा है। उसके अलावा मैं चाहता हूँ कि इसको थोड़ा सा और बढ़ाना है तो यहाँ से आप बढ़ा सकते हैं, फोर लाइन को कर सकते हैं। ये देखिए फोर लाइन को कवर करने लगा है। तो ये सेटिंग्स है, आप अपने अनुसार इसको सेट कर सकते हैं। नेक्स्ट मैं आपको बताने वाला हूँ Date and time. जैसे कि आप कोई यहाँ पे फॉर्मेट बना रहे हैं या कोई पैराग्राफ या फिर कोई डॉक्यूमेंट को कंप्लीट कर रहे हैं, कोई प्रोजेक्ट बना रहे हैं और उसमें आपको डेट और समय का ज़रूरत पड़ गया तो आप यहाँ से दिखा सकते हैं। जैसे Date and time में जाएंगे और यहाँ पे बहुत सारे अलग-अलग Date and time का फॉर्मेट दिया गया है, आप उसको क्लिक करेंगे और यहाँ से ओके करेंगे। ये देखिए आपका डेट और टाइम यहाँ दिखाई देने लगेगा। नेक्स्ट मैं बात करता हूँ Object का। ये देखिए Object क्या होता है कि जैसे Microsoft Word में ही रहकर आपको एक्सेल या फिर पेंट ब्रश या कोई अन्य प्रोग्राम को ओपन करना है तो उसके लिए Object का यूज़ करेंगे। यहाँ Object में जाइएगा और ये Object में क्लिक करना है। सपोज़ आपको यहाँ पेंट ब्रश को ओपन करना है तो आप बिटमैप इमेज को सेलेक्ट करें और ओके करें। जैसे ही ओके करिएगा तो आपको यह देखिए पेंट ब्रश आपको दिखाई देगा। अब आपको जो भी वर्क करना है, जैसे कि मैं यहाँ पे एक शेप बनाता हूँ इस तरह से और यहाँ पे मैं कलरिंग के लिए कोई कलर ले लेता हूँ, ये देखिए ओके। अब आप जब इसको क्लोज़ करेंगे तो ये शेप आपको Microsoft Word में मिलेगा फ्रेंड्स। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप अपने अनुसार Object का यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, आप मैं Symbol को बताने वाला हूँ। देखिए Symbol क्या होता है कि जैसे मान लीजिए टाइपिंग कर रहे हैं आप, कुछ लिख रहे हैं, प्रोजेक्ट बना रहे हैं और कोई ऐसा Symbol आपको चाहिए जो कि कीबोर्ड में नहीं है, तो आप यहाँ से Symbol को इंसर्ट कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ क्लिक करता हूँ तो alpha, beta, gamma, copyright sign, okay, और भी बहुत सारे साइन हैं जो कीबोर्ड में नहीं है, तो आप यहाँ से इंसर्ट कर सकते हैं। जैसे मुझे चाहिए बीटा का साइन चाहिए तो मैं यहाँ बीटा को क्लिक करूँगा, आप देख सकते हैं यहाँ पे बीटा दिखाई दे रहा है।
उसके अलावा मुझे चाहिए और भी कई सारे साइन चाहिए, तो यहाँ देखिए मुझे इस तरह का साइन चाहिए, ये देखिए यहाँ आ गया। उस तरह से आप यहाँ मोर Symbol में भी जाइएगा तो आपको और भी कई सारे सिंबल्स दिखाई देंगे। जैसा कि इस तरह का Symbol चाहिए, कॉपीराइट का साइन चाहिए, ओके इंसर्ट कीजिएगा और देखिए यहाँ पे आपका कॉपीराइट का साइन आ जाएगा। It means Symbol का यूज़ इसीलिए करते हैं ताकि हम किसी भी Symbol को इंसर्ट कर पाएँ अपने प्रोजेक्ट के अंदर। नेक्स्ट मैं बात करता हूँ फ्रेंड्स Equation की, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जैसे कि आप हिंदी में कोई Equation लिख रहे हैं, क्वेश्चंस लिख रहे हैं, मैथमेटिक्स के क्वेश्चंस लिख रहे हैं, तो आप उस तरह से यहाँ यूज़ कर सकते हैं। देखिए मैं बताता हूँ, सबसे पहले मैं यहाँ कुछ आपको हिंदी लिख के दिखाता हूँ। जैसे मैं लिखना चाहता हूँ कि राम की आयु श्याम की आयु की एक वन बटे दो है, मतलब बट्टा में आपको दिखाना है, ओके वन अपॉइंट टू है, इस तरह से दिखाना है। मैं यहाँ लिखता हूँ, जैसे कि यहाँ पे मैं हिंदी कर लेता हूँ और अब मैं लिखता हूँ राम की आयु श्याम की आयु का वन बाई टू है। ओके, एक बटे दो दिखाना है मुझे, तो एक बटे दो दिखाने के लिए आप क्या करेंगे, एक बटे दो दिखाने के लिए आप one by two Microsoft Word के अंदर नहीं लिख पाएंगे। ओके, तो यहाँ पे आपको प्रॉब्लम हो जाएगा। तो इसीलिए, इसीलिए आप क्या करेंगे कि यहाँ पे आप कर्सर रखेंगे, कर्सर रखेंगे और कर्सर रखने के बाद आप चले जाएंगे इंसर्ट मेनू में और यहाँ पे आप Equation में जाइएगा और यहाँ से इंसर्ट न्यू Equation में जाना है। और अब आप यहाँ से जाइएगा फ्रैक्शन में और यहाँ फ्रैक्शन के अंदर नॉर्मल वाला फ्रैक्शन को क्लिक कर लीजिएगा और यहाँ से आप वन ऊपर वाले बॉक्स में लिखिएगा वन और नीचे वाले बॉक्स में लिखिएगा टू। ओके, तो इस तरह से आप देखिए वन बाई टू लिख सकते हैं। काफ़ी आसान है, आप Microsoft Word में मैथमेटिक्स से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस को भी टाइप कर सकते हैं। उसके अलावा नेक्स्ट हम लोग चलते हैं Equation में ही और भी बहुत सारी चीज़ें। देखिए ये सभी क्या है, ये सभी चीज़ें हैं जैसे कि आप कोई Equation लिख रहे हैं, जैसे कि यही Equation है, इस तरह से Equation लिखा जाए तो काफ़ी महंगा पड़ेगा, बहुत मेहनत का काम है।
तो यहाँ पे देखिए इस तरह का Equation है, इसमें कुछ एडिट करना है तो एडिट कर सकते हैं। जैसे ए एक वेरिएबल है तो ए के जगह पे आप टू थ्री फोर कुछ भी आप डाल सकते हैं। एन का वैल्यू वन है, ए ए का वे ए मतलब टू था तो यहाँ से टू डाल सकते हैं। ओके, देखिए चेंज कर सकते हैं। तो इस तरह से हम लोग इक्वेशंस का यूज़ करेंगे। उसके अलावा फ्रेंड्स हम लोग जब मैथमेटिक्स टाइप करेंगे या फिर लिखेंगे तो उस समय आपको बहुत सारे चीज़ों को इंसर्ट करने की ज़रूरत पड़ेगी। तो आप यहाँ से देखिए वो सारे चीज़ों को यूज़ कर सकते हैं जो मैथमेटिक्स में यूज़ किए जाते हैं। जैसे आपको थीटा चाहिए, ओके, एम्प्टी साइन चाहिए, या फिर ये आपको चाहिए इन्फिनेटिव चाहिए, ओके। तो इस तरह से आप बहुत सारे चीज़ों को अपने अनुसार यूज़ कर सकेंगे। जैसे आपको फ़ॉरेनहाइट चाहिए, जैसे डिग्री सेल्सियस चाहिए या फिर डिग्री चाहिए तो आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे मैं आपको एक ऑप्शन लिख के दिखाता हूँ। जैसे मुझे <clears throat> यहाँ पे जैसे मुझे चाहिए थर्टी डिग्री लिखना है तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ थर्टी और डिग्री का साइन मुझे देना होगा। तो आप यहाँ से इंसर्ट में जाके Equation में जाइएगा और इंसर्ट न्यू Equation में जाकर आप यहाँ से देखिए लिख सकेंगे। यहाँ पे डिग्री का साइन आपको चाहिए, ओके। तो यहाँ से देखिए मैं यहाँ सेलेक्ट करता हूँ डिग्री, ये देखिए डिग्री का साइन है, ओके। क्लिक किया मैंने तो यहाँ पे डिग्री का ये देखिए ऑप्शंस आपको दिखाई देने लगा, थर्टी डिग्री। तो इस तरह से आप थर्टी डिग्री भी दिखा सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये वीडियो में आपको मैंने बहुत सारे चीज़ों के बारे में बताया जो कि इंसर्ट मेनू में थे, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और अगर आपको आ, नहीं समझ में आए आप प्रैक्टिस करके देखेंगे और नहीं समझ में आए तो आप ज़रूर पूछिएगा, मैं इसको बताने का प्रयास करूँगा। ओके फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। Thank you friends.